नमस्कार दोस्तों, health tec चैनल पे आपका स्वागत है। फ्रेंड्स, आज के वीडियो में हम आपको Metrogyl F suspension के बारे में जानकारी देंगे। ये सिरप बच्चों के लिए होता है। तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में जानेंगे कि इस सिरप का इस्तेमाल किन किन समस्याओं में कर सकते हैं, इसको कितनी मात्रा में देना है, डोज के बारे में और इसकी market price, side effect, content, इन सब के बारे में पूरी जानकारी देंगे। तो फ्रेंड्स, कृपया वीडियो को पूरी देखें ताकि आपको Metrogyl F suspension के बारे में अच्छी तरह से जानकारी मिल सके। तो फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इसके मार्केट प्राइस के बारे में। तो फ्रेंड्स, इसकी मार्केट प्राइस इकतीस रुपये तिरालीस पैसे है और इसको जून 2020 में बनाया गया है और मई 2022 में इसकी एक्सपायरी है। तो फ्रेंड्स, ये साठ एम एल की पैकिंग में आता है। और आइए फ्रेंड्स जान लेते हैं इसके फ़ायदे के बारे में। तो इसके कंटेंट की बात करें तो इसमें मेट्रोनिडाजोल बेंजोएट और फुराजोलिडोन होता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतर फार्मूला है। फ्रेंड्स, इसके प्रत्येक फाइव एम एल में मेट्रोनिडाजोल बेंजोएट जो कि 200 सौ एम जी में होता है और फुराजोलिडोल जो कि 40 एम जी में होता है। तो फ्रेंड्स, यह बहुत ही अच्छा एंटीबायोटिक है। इसका इस्तेमाल बच्चों के पेट से संबंधित समस्याओं को ठीक करने के लिए किया जाता है, जैसे कि बच्चे को पतला दस्त हो रहा हो, बार बार दस्त हो रहा हो तो उसको ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। पेचिश की समस्या हो तो उसको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। इसके अलावा फ्रेंड्स, अगर पेशाब से संबंधित कोई समस्या है, बच्चे को पेशाब में जलन हो रही हो या बार बार पेशाब हो रहा हो तो या पेशाब करते समय दर्द हो रहा हो तो इन सबको भी ठीक करने के लिए इसका इस्तेमाल किया जाता है। तो फ्रेंड्स, ये बहुत ही बेहतर दवा है और बहुत ही प्रचलित दवा है। ये आपको हर एक मेडिकल स्टोर पे बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। और फ्रेंड्स, इसके कंपनी की बात कर लें तो इसको JB chemicals pharmaceutical limited company के द्वारा बनाया जाता है, जो कि बहुत ही बेहतर कंपनी है। और फ्रेंड्स, आइए जान लेते हैं इसके डोज के बारे में। तो फ्रेंड्स, अगर बच्चा एक महीने से दस महीने तक का है तो उसको आठ से दस बूंद सुबह शाम दे सकते हैं। और एक साल से पाँच साल तक का बच्चा है तो उसको ढाई से पाँच एम एल सुबह और शाम दे सकते हैं या अपने डॉक्टर के परामर्श के अनुसार। फ्रेंड्स, इसको लेने से पहले अपने डॉक्टर से परामर्श ज़रूर ले लें और डोज के बारे में अच्छी तरह से जानकारी ले लें, तभी इसका इस्तेमाल करें, क्योंकि फ्रेंड्स, इस सिरप का डोज जो है एज और वेट के हिसाब से अलग अलग होता है। तो फ्रेंड्स, जितनी मात्रा में डॉक्टर्स आपको कहें उतनी मात्रा में इसका यूज़ करें। और फ्रेंड्स, आइए बात कर लेते हैं इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट के बारे में। तो वैसे तो इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट बहुत ही कम है, लेकिन जिनको इसमें मौजूद कंटेंट से एलर्जी होती है उनको कुछ समस्याएं हो सकती हैं, उनको कुछ साइड इफ़ेक्ट हो सकता है, जैसे कि उल्टी होना, बुखार आना या पेट में दर्द होना या दस्त की समस्या। इसके अलावा कुछ एलर्जिक रिएक्शन हो सकते हैं, शरीर में खुजली हो सकती है, लाल दाने निकल सकते हैं।
तो ये सब इसके साइड इफ़ेक्ट हैं जो कि किसी किसी को हो सकते हैं। तो फ्रेंड्स, ये थी हमारी आज की जानकारी Metrogyl F syrup के बारे में। आशा करता हूँ कि वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लें। साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि हमारी आने वाली हर नई वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे और दवाओं के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो फ्रेंड्स, मिलते हैं फिर अगली वीडियो में नई जानकारी के साथ।